हाय बच्चों, कैसे हैं आप सभी। Welcome back to my YouTube channel Ajay VidyaGyan. बच्चों आप सभी को पता है हमारे यूट्यूब चैनल पर VidyaGyan School ki taiyari एकदम बेहतरीन तरीके से और एकदम फ्री में करवाई जा रही है। और आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आप सभी के लिए। यहाँ पर आप देखोगे मेरा ये खुद का क्वेश्चन पेपर है जो मैंने VidyaGyan School 2019 में दिया था। ये पूरा का पूरा पेपर आज हम सॉल्व करने वाले हैं, बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम टाइम की बात करें, जैसे मैंने जब 2019 में पेपर दिया तो हमको परीक्षा करने के लिए दो घंटे तीस मिनट का टाइम दिया था और पूर्णांक जो था एक सौ पाँच अंकों का पूर्णांक था, ठीक है। और हमारे जो क्वेश्चन आए थे, नंबर ऑफ क्वेश्चन नब्बे क्वेश्चन आए थे। यहाँ पर आप देख लो मेरा नाम भी है अजय कुमार और यहाँ पर मेरा रोल नंबर भी है, ठीक है। ये दो हज़ार इक्कीस में हमने परीक्षा दो हज़ार बीस इक्कीस में जो दो हज़ार उन्नीस में परीक्षा हुई थी वो परीक्षा दी थी। यहाँ पर मेरे सेट का नाम है सेट बी और यहाँ पर बहुत पुराना पेपर है, ये कंडीशन आपको दिख ही रही होगी किस तरह से फटा हुआ है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, आज का ये पेपर बहुत ज़रूरी है आप सभी के लिए, पूरा सॉल्व करेंगे, आपको पूरा सॉल्व करके बताऊँगा, ठीक है। और ये वीडियो आप पूरा देखना, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, शेयर जरूर करना, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। और आपको यूट्यूब पर किसी भी फेक लोगों का कोर्स खरीदने की ज़रूरत नहीं है। पहला हमारा जो यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो चैप्टर है हमारा क्या है, यहाँ पर देखिए हमने इसको जो मेरा क्वेश्चन पेपर है इस तरह के मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चन पेपर हैं और वो धीरे धीरे हम आने वाले वीडियोस में करवाएंगे। तो यहाँ पर ये पहला हमारा ये क्वेश्चन पेपर, ये मेरा ही क्वेश्चन पेपर है, बहुत पुराना है, इसको अच्छे से हम सॉल्व करेंगे, ओके। यहाँ पर पहले आपको जो टेस्ट मिलेगा आपको वो लैंग्वेज का मिलेगा। अब लैंग्वेज का टेस्ट मैं आपको समझा देता हूँ थोड़ा सा कैसे आएगा। देखिए यहाँ पर मैंने ये डिज़ाइन करके रखा है, फोटो कॉपी प्रिंट करवा के, ये ओरिजिनल पेपर नहीं है, ये बाद में मैंने नेट से निकलवाया था, ठीक है। तो देखो आ, ये मैंने उस टाइम लिखा था जब मेरा सिलेक्शन हो रहा था, धीरे धीरे कि ऐसे ऐसे करके आएगा, ऐसे ऐसे करके आएगा, वो सभी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ ताकि आप गलती ना करो। तो देखो सबसे पहले हिंदी की बात करूँ तो हिंदी का जो आपका खंड का ही हिंदी आपका आने वाला है अठारह दिसंबर को जो पेपर होगा, जिसमें आपके बीस क्वेश्चन, क्या बीस क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे इसमें, जिसमें कि चार खंड होंगे। कितने बच्चों? चार, चार गद्यांश होंगे। गद्यांश आप जानते हो हिंदी के, अभी हम करेंगे आगे आगे। और प्रत्येक गद्यांश में कितने क्वेश्चन होंगे? पांच क्वेश्चन होंगे। कितने? यानी कि बीस क्वेश्चन इस मिला के कुल मिला के इस तरह से होने वाले हैं, ठीक है। पहला हमारा जो टॉपिक है हिंदी लैंग्वेज, ठीक है, VidyaGyan School. और ये वीडियो थोड़ा बड़ा होने वाला है, देखते रहिए, इंटरेस्टिंग भी वीडियो है, ओके बच्चों। पहला हमारा ये आ गया है हिंदी का, तो देखो ये आ गया हमारा हिंदी का बच्चों। अब हिंदी का हम अच्छे से पढ़ेंगे, आप देखते रहना, आप कितने उत्तर सही कर रहे हो वो भी मुझे बताना, और और इस वीडियो को शेयर कर जरूर करना, ठीक है। आप जल्दी जल्दी सॉल्व करते हैं क्योंकि टाइम हमारे पास मिला के देख लीजिए दो घंटे का टाइम मिलेगा आपको परीक्षा करने के लिए टोटल, ठीक है। तो यहाँ पर है नीचे दी गई कहानी को पढ़कर और समझकर प्रश्नों के उत्तर हैं। खंड का में आपको भाषा देखने के लिए मिलेगा। तो आपको चार गद्यांश आएंगे। हमारा ये पहला गद्यांश है, कौन सा गद्यांश है भाई? पहला गद्यांश है। इसको पढ़ेंगे अच्छे से, उसके बाद उत्तर देंगे। कह रहे हैं करीब पचास साल पहले की बात है, कोलकाता शहर का बड़ा बाजार इलाका तब शहर का सबसे घनी आबादी वाला इलाका था। आज की तरह तब फ्लैट नहीं होते थे। फ्लैट मतलब आप जानते हो जो आपको रूम मिल जाता है फ्लैट वगैरह टाइप के, काफ़ी महंगे महंगे चौबीस सौ तीन तीन हज़ार रुपये में, वो नहीं हुआ करते थे पहले। खुले घर और घरों के बाहर आंगन हुआ करते थे, खुले घर हुआ करते, जैसे गांव में लोग रहते ना वैसे ही हुआ करते थे। वहीं पर दो पड़ोसी रहते थे। वहाँ पर क्या रहते थे? पड़ोसी, आसपास के मतलब दो जानने वाले लोग थे, उनको पड़ोसी कहते हैं, ठीक है। एक नीचे के तल्ले में रहता था जिसका नाम राम प्रसाद था, दूसरा ठीक उसके ऊपर रहता था जिसका नाम गंगा प्रसाद था। तब आज की तरह रसोई गैस नहीं हुआ करती थी, तब चूल्हे वगैरह पे चूल्हे चलते थे, ठीक है। लोग चूल्हे पर खाना पकाया करते थे, यहाँ पर दिया भी गया। चूल्हे में कोयला जलाते थे जिससे बहुत धुआं उठता था। राम प्रसाद जब भी चूल्हा जलाता उसका धुआं राम प्रसाद के घर में इस कदर भर जाता कि उसके बच्चे पढ़ लिख नहीं पाते थे। उसकी बूढ़ी माँ खांसते खांसते बुरा हाल हो जाती थी। जी हाँ, और कई बार वह राम प्रसाद से विनती भी करता है, उसने रिक्वेस्ट भी की उससे कि भाई राम प्रसाद तुम चूल्हे का मुंह घर मुंह मेरे घर की तरफ ना करके सड़क की तरफ कर लो। अच्छा बोला उसने, तो इसके धुएं से मेरी माँ बीमार पड़ जाती है और बच्चे पढ़ लिख नहीं पाते। वो अपना दुख उसके साथ शेयर कर रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है कि आप सड़क की तरफ उसका मुँह कर लो। फिर राम प्रसाद कह रहा है, राम प्रसाद इसका मज़ा लेते हुए कहता है, गंगा भाई, क्या उसका नाम गंगा प्रसाद था, तो उससे कह रहा है गंगा भाई इसमें मैं क्या कर सकता हूँ यार, धुएं के तो स्वभाव ही है, धुएं का तो रुतबा स्वभाव ही ऐसा है कि ऊपर उठता है, वो ऊपर जाता है, धुआं तो ऊपर ही उठेगा। इसे राम जी का प्रसाद समझकर स्वीकार करो, है ना। मजाक बनाते हुए उसने कहा इसे भगवान का प्रसाद करके स्वीकार करो, लो इसको धुएं को, है ना। गंगा प्रसाद कुछ नहीं बोल पाता था, तो वो क्या कहता बेचारा शर्मा के, मतलब लज्जत करके उसको भेज देते थे। आगे कह रहे हैं इसी तरह परेशानी में दिन बीत रहे थे कि एक दिन गंगा प्रसाद का छोटा भाई श्याम उससे मिलने आया। सुबह घर फिर धुएं से भर गया। उसकी बूढ़ी माँ का खांसते खांसते बुरा हाल हो गया। खुद श्याम परेशान हो गया। जब तक घर में धुआं भरा रहा वह कोई काम नहीं कर सका, ठीक से सांस नहीं ले, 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 ले पाया। श्याम ने गंगा प्रसाद को कहा, देखो जो श्याम था वो गंगा प्रसाद का आ, क्या था, छोटा भाई था, वो घर पे आया था मिलने उनसे। तो कह रहा, उसने कहा जब वो आया उसने भी वो परेशानी देखी तो कह रहा है भैया ये क्या, कितना हानिकारक है ये धुआं, मना आ, मना क्यों नहीं करते पड़ोसी को, मतलब तुम मना क्यों नहीं करते पड़ोसी को, इस तरह से ये धुआं आपके घर में आता है, क्या हाल कर रखा है धुएं ने सबका। और जब उसने उसकी घर घर की कंडीशन देखी तो उसका ये रिएक्शन यही था, घर का क्या हाल कर रखा है, बच्चे पढ़ लिख पढ़ लिख नहीं पा रहे हैं। आगे कह रहा है गंगा प्रसाद ने उसी सारी कहानी सुनाई। गंगा प्रसाद ने अपने छोटे भाई को बताया कि ऐसे ऐसे बात हुई है। उसने गंगा प्रसाद से कहा तुम चिंता मत करो। जो, जो श्याम था उसका बड़ा भाई जो का नाम था गंगा प्रसाद था, उसने कहा तुम चिंता मत करो। उसने राम प्रसाद के घर को चारों तरफ से देखा और अगली सुबह होते ही उसने ऊपर से पानी की पाइप नीचे उसके घर की तरफ छोड़ दिया। जो पानी की पाइप होती है, खुले आंगन में सूख रहे राम प्रसाद के सारे कपड़े भीग गए, आंगन में सूखी बीड़ियाँ भीग गईं, बढ़िया है ना, बढ़िया भीग गई। दौड़ता हुआ वह भीतर से आंगन में आया और नीचे से चीख, बेवकूफ़ ये क्या कर रहे हो, पानी क्यों गिरा रहे हो, देखो मेरे सारे कपड़े भीग गए, बड़ियाँ भीग गईं। श्याम ऊपर से बोला, भाई इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, पानी का तो स्वभाव ही है नीचे गिरना, इसे गंगा प्रसाद <laughs> इसे गंगा का प्रसाद समझ के स्वीकार करो। तो उसने भी वो मज़ा लेते हुए वही बात की। उसने बोला कि गंगा प्रसाद कुछ नहीं बोल पाता, उसने कहा भगवान का प्रसाद स्वीकार करो। उसने भी ये बोला कि गंगा का जो गंगा का जल होता है इसे गंगा जल समझो और स्वीकार करो, है ना। दूसरे दिन धुआं आना बंद हो गया, है ना।
यहाँ पे शब्दार्थ दिए गए हैं। जब आप गद्यांश को पढ़ोगे तो आपको जल्दी जल्दी पढ़ना है। अब मैं आपको समझा रहा हूँ इसलिए मैं अच्छे से आपको मज़ा आए इसलिए आपको हंसते हुए पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, पर आपको वहाँ पर जल्दी जल्दी करना है। तो आपका जितने भी क्वेश्चन होंगे यहाँ पर, ये जो साइड में दिए गए हैं ये मार्क्स दिए गए हैं, ये नंबर दिए गए हैं। एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का होगा, ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। आगे क्वेश्चन हमारा पहला है। अब देखो हमने गद्यांश अच्छे से पढ़ लिया, बड़ा गद्यांश आते हैं उसको जल्दी पढ़ना है आपको। राम प्रसाद और गंगा प्रसाद किस तरह के इलाके में रहते हैं, हमारा पहला क्वेश्चन है, राम प्रसाद और गंगा प्रसाद किस तरह के इलाके के इलाके में रहते थे। तो देखो वो इस तरह के इलाके में रहते थे जब शहर घनी आबादी वाला था, फ्लैट नहीं हुआ करते थे, खुले घर। तो क्या थे देखो, जो शहर से बहुत दूर था नहीं, जो बाज़ार से बहुत दूर था नहीं, जहाँ कोई आता जाता नहीं था नहीं, जहाँ बहुत सारे आसपास के घर आसपास बने हुए थे। तो कैसे, मतलब किस तरह के इलाके के में रहते थे। करीब पचास साल पहले की बात है। कोलकाता शहर का बड़ा बाजार इलाका तब शहर का सबसे घनी आबादी वाला इलाका था। आज की तरह वहाँ फ्लैट नहीं थे होते थे, खुले घर और घरों के बाहर आंगन हुआ करते थे। वहीं पर दो पड़ोसी रहते थे, एक नीचे के तल्ले में क्या था आप देखो ये आ गया, बाहर आंगन हुआ करते थे खुले और घर पास हुआ करते थे, खुले घर और घरों के बाहर आंगन हुआ करते थे। तो क्या कह रहा है, जो ये तो ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं, ऑप्शन नंबर बी देखो जो बाजार से बहुत दूर था, बी भी नहीं होगा, जहाँ कोई आता जाता नहीं था, सी भी नहीं होगा, डी हमारा बिल्कुल सही उत्तर है, क्योंकि जहाँ बहुत सारे घर आसपास बने हुए थे, गांव में तो आप देखे होंगे, है ना, तो ये हो सकता है अपना ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है बच्चों, आगे देखेंगे हमारा क्या है। धुएं के कारण गंगा प्रसाद के घरों के लोग डैश पर कुल प्रभाव पड़ रहा था। सौंदर्य, उनकी सुंदरता पे पड़ रहा था, स्वास्थ्य पे पड़ रहा था, सम्मान पे, सामान पे पड़ रहा था, भोजन पे। तो देखो उनके सबसे ज़्यादा जो पड़ रहा था वो स्वास्थ्य पे पड़ रहा था। यहाँ पर लिखा भी है, आप देखोगे राम प्रसाद से विनती करता है, मतलब उसकी जो माँ थी उसके बच्चे पढ़ लिख नहीं पाते, जब धुआं आएगा तो है ना एकदम तबीयत खराब हो जाती है। स्वास्थ्य पे सबसे ज़्यादा कुल प्रभाव पड़ रहा था। ओके, सामान पे, सामान तो ऐसे रखा रहता है, खाना भोजन की बात करें भोजन ढका रहता है, सबसे ज़्यादा सेहत पे प्रभाव पड़ रहा था। ओके, तो ये बात थी। थर्ड क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है हमारा, आगे देखेंगे क्या है। आप बस वीडियो को देखते रहिए, बड़े बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मैं इस वीडियो में लेकर आया हूँ। तीसरा हमारा क्वेश्चन यही है, राम प्रसाद खुद को नुकसान पहुँच पहुँचाए बिना धुएं को गंगा प्रसाद के घर की ओर जाने को कैसे रोक सकता था? तो कैसे रोक सकता था भाई, सड़क की ओर मुंह करके। जब गंगा प्रसाद ने राम प्रसाद से रिक्वेस्ट की, भाई तुम अपना जो मुंह है, मतलब धुएं चूल्हे का मुंह है वो सड़क की ओर कर लो, तो यहाँ पर सड़क की ओर अपने चूल्हे को पूरी तरह से जलाना बंद करके, नहीं यार जलाना बंद नहीं कर सकते। ऑप्शन नंबर बी, चूल्हे को मुँह घर की दूसरी ओर करके, अपना घर कहीं और बदल कर, नहीं। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही है, चूल्हे का मुंह घर से दूसरी ओर करके, सड़क की ओर कर लेना, ये उसका सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चौथा है हमारा, मैंने जैसा कि बताया कि हर एक गद्यांश में पांच क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर देखो कि क्या क्या कह रहा है। कभी कभी छः भी आ जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं, इसमें छः आ गए हैं तो ये डिपेंड रहता है भाई, VidyaGyan का इस तरह का ही क्वेश्चन आता है, मैं कुछ भी फिक्स नहीं रहता। पूरी कहानी से कौन सा प्रभाव कुल निकल के आ रहा है, तो आप इस कहानी से क्या समझे? पीछा करने का नहीं, परेशान करने का नहीं, सबक सिखाने का, मजाक उड़ाने का। तो देखो इसमें जो सही उत्तर है, आपको लगेगा कि परेशान करने का, ऑप्शन नंबर बी, उन्होंने उसने इसे परेशान किया, हमने उसे परेशान किया, नहीं, उन्होंने एक इसको सबक सिखाया है, ठीक है। क्या किया, जैसा करोगे वैसा भरोगे, ये उस तरह से आ, मतलब सबक सिखाने का इन्होंने ऑप्शन नंबर सी ऋण लिया था। उसके छोटा भाई जब आया था श्याम, तो उसने सबक सिखाने का शपथ ले ली थी कि हाँ इसको आप सबक सिखाऊंगा। पांचवा देखिए, इस कहानी के लिए इनमें से कौन सी कहावत उपयुक्त है। अब जैसे इस कहानी को हमने पढ़ा, अब इसको हम एक कहावत का नाम देना चाहें तो कौन सा कह सकते हैं, कौन सा कह सकते हैं भाई? कि किराए पर पानी फेरना नहीं, अंत भला तो सब भला नहीं, सांच को आँच नहीं, बिल्कुल नहीं, जैसे को तैसा, बिल्कुल जैसे को तैसा बिल्कुल मैच कर रहा है, जैसे को तैसा ऑप्शन नंबर डी में दे रखा, ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही है। अब जैसे को तैसा क्यों आएगा, देखो राम प्रसाद ने गंगा प्रसाद के मतलब गंगा प्रसाद को परेशान किया था और राम प्र, गंगा प्रसाद का जो भाई था उसको सबक सिखाने के लिए उसके साथ भी वैसा किया, तब उसको पता चला कि हाँ कितना प्रॉब्लम फेस होती है ना, तो जैसे को तैसा ये बिल्कुल मैच करेगा। सिक्स क्वेश्चन है, राम प्रसाद को श्याम की बात कब समझ में आई? जब उसने उस उसके ऊपर भी उसी तरह की जब परेशानी हुई ना, तब उसको समझ आई कि हाँ ये गंगा प्रसाद कैसे मतलब रहता है, कैसे धुएं को झेलता है। तो यहाँ पर क्या है, जब श्याम ने उसको डराया धमकाया नहीं, डराया धमकाया नहीं था श्याम ने, बस सबक सिखाया था। जब उसने अपने किराए पर खुद पछतावा हुआ, खुद तो पछतावा उसे हुआ ही नहीं कभी, जब श्याम के भाई ने उसे उसके साथ वैसा ही किया ना, तब उसको पछतावा हुआ। तो सी में दे रखा है जब उसने स्वयं वैसी ही परेशानी का अनुभव किया, मतलब जब उसको जब उसे लगा ना कि हाँ प्रॉब्लम कैसे फेस कर रहा है गंगा प्रसाद, उसने भी उसी तरह की जो प्रॉब्लम थी वो फेस की थी। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके बच्चों, अब हम पहला गद्यांश फिनिश कर चुके हैं। क्या है, फर्स्ट हमने गद्यांश जो है वो पूरा कर लिया है और इसमें चार गद्यांश है, इस वीडियो में चारों करने वाले हैं, अच्छे से समझेंगे, बड़े अच्छे से। क्या कह रहे हैं, अब हमारा जो दूसरा गद्यांश है, नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़कर समझकर प्रश्नों के उत्तर दें। अब इसको आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर क्या है, पूंछ का महत्व बताया गया है। पूंछ का महत्व मतलब पूंछ के जो काम होते हैं, महत्व होते हैं, वो बताया गया है, है ना। तो कह रहे हैं बच्चों ज़्यादातर पशु पक्षियों की पूंछें होती हैं, किसी की छोटी, किसी की लंबी, घनी या फिर खूबसूरत पंखों वाली भी होती हैं। एक समय ऐसा था जब मनुष्य की भी पूंछ हुआ करती थी। उस समय मनुष्य चौपाया था, यानी कि वह अपने हाथों और पैरों पर चल चला करता था। चौपाया मतलब चारों चारों चीज़ों से चलना, हाथ पैर चारों चौपाया इसी के लिए। धीरे धीरे उसकी पूंछ खत्म हो गई, क्योंकि पूंछ की उपयोगिता मनुष्य के लिए खत्म हो चुकी थी, कोई काम ही नहीं था पूंछ का। परंतु बाकी प्राणियों में अब भी पूंछ पा, दुम पाई जाती है, पूंछ को दुम भी कहते हैं, है ना। पशुओं के लिए पूंछ की ज़रूरत बहुत ज़्यादा होती है और इसका महत्व बहुत अधिक होता है। पालतू पशु जैसे गाय, भैंस, घोड़ा, कुत्ता आदि अपनी पूंछ से मक्खी और मच्छरों के उड़ाने का काम कर लेते हैं। कुत्ता कुत्ता खुश होने पर यह मालिक के प्रेम प्रति प्रेम जताने के लिए अपनी दुम हिलाता है।
आपस में प्यार जताने के लिए टिटी नामक बंदर पूंछ पूंछ में पूंछ उलझा कर बैठते हैं। हिरण अपनी पूंछ से अपने साथियों साथ संकेतों के आदान प्रदान करते हैं। कंगारू उछलते समय अपनी मोटी दुम से स्प्रिंग का काम कर लेता है और तथा बैठते समय अपनी दुम को कुर्सी का स्थान देता है। आपने पेड़ों पेड़ों से अक्सर गिलहरियों को उतरते और चढ़ते देखा होगा। वे ऐसा कर वे ऐसा करते समय अपनी पूंछ को ही पूंछ के ही कारण संतुलित रह पाते हैं। दुश्मन से सामना होने पर छिपकली अपनी दुम पर कमाल दिखाती है। जैसे ही उसे दुश्मन से खतरा नजर आता है वह अपनी दुम को झटक झटा झटक कर तोड़ देती है, जिससे दुश्मन भ्रमित हो जाता है और वह भागकर अपनी सुरक्षा सुरक भागकर अपनी सुरक्षा कर लेती है। कुछ विशेष प्रकार के सांप दुश्मन को धोखा देने एवं स्वयं को सुरक्षित रखने के उद्देश्य से अपनी दुम को सिर की भांति उठाकर चलते हैं। चूल चूहा और चुचुंदर पानी में जब कभी गिर जाते हैं तो तैरते समय पतवार की भांति पूंछ का इस्तेमाल करते हैं। बीदर नामक बीद नाम का चूहा अपनी पूंछ का उपयोग छोटे छोटे बांध बनाने में करता है। इसके अलावा बीबर चूहा अपनी पूंछ को पानी पर मारकर खतरे की सूचना भी देता है। पेड़ पर चढ़ते समय तेंदू अपनी पूंछ से ही संतुलन बनाता है। लोमड़ी अपनी पूंछ की सहायता से ही दौड़ते दौड़ते आकस्मिक दिशा में परिवर्तन परिवर्तन कर लेती है। तो देखो, इसने हमने पूरे गद्यांश में पूंछ के बारे में पढ़ा, तरह तरह के जानवर की पूंछों के बारे में पढ़ा, क्या काम है उनके, क्या कार्य में लेते हैं, क्या उनकी पूंछ मदद करती है, पूंछ का महत्व हमने पढ़ा है, नाम ये चैप्टर का। अब इसका हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जल्दी जल्दी, ठीक है। मैं इस परीक्षा को ऑलरेडी दे चुका हूँ तो मुझे बार बार पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको पढ़ने की ज़रूरत है और आपको समझने की ज़रूरत है। तो पहला हमारा क्वेश्चन है, नहीं अभी तो यही है, अभी तो हमारा गद्यांश ही खत्म नहीं हुआ तो गद्यांश खत्म करते हैं। सच जानवरों में पूछा पूंछ का बहुत ही महत्व है, मतलब सचमुच में जानवरों जानवरों में पूंछ का बहुत ही महत्व है। जहाँ जहाँ ये पूंछ पंछियों की कई नई प्रकार से सहायता करती हैं, वहीं कई पंछियों की खूबसूरती में भी ये पूंछ मतलब काफ़ी काफ़ी चार चांद लगा देती हैं। काफ़ी किसी की पूंछ नहीं होगी तो वो कैसा लगेगा भाई, है ना। तो चार चार चांद भी लगा देती हैं, पूंछ से खूबसूरती भी बढ़ जाती है। जैसे कि मोर की पूंछ देखते होगे, देखते ही बनती है, मतलब मोर की जो पीछे की आप पूंछ देखते हो, पंख वगैरह, उसकी कितनी खूबसूरत लगते हैं। तो यही एक एग्जाम्पल दिया गया है। और ज़रा सोचो बिना पूंछ का जानवर आखिर कैसा लगेगा, है ना, मैं वही बात बता रहा था। तो देखो पहला क्वेश्चन है इस गद्यांश में, मनुष्य में अब पूंछ नहीं पाई जाती जबकि कई जानवरों में अब भी पाई जाती है, ऐसा क्यों? तो ऐसा यू अभी हमने गद्यांश पढ़ा क्योंकि मनुष्य में अब पूंछ का कोई काम ही नहीं रह गया है। तो किसमें दे रखा है? क्योंकि मनुष्य में अब पूंछ का बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, नहीं बिल्कुल नहीं। भी देखो, क्योंकि मनुष्य अब खाने के लिए हाथ का प्रयोग करते हैं, अरे नहीं, क्योंकि मनुष्य में अब पूंछ का कोई काम ही नहीं रह गया, ये ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है। आठवां देखो, इनमें से कौन सा जानवर आपस में प्यार दिखाने के लिए अपनी पूंछ का प्रयोग करता है? तो टिटी बंदर नामक जो बंदर है, मैंने अभी यहाँ पर पीछे आपको गद्यांश वापस मोड़ के देता हूँ, यहाँ पर दिखाता हूँ आपको। तो ये था, कहाँ था, ये देखो, तो जो टिट्टी नामक बंदर है, यहाँ पर देखोगे आप, टिट्टी नामक बंदर पूंछ से उलझा कर बैठते हैं, है ना, आपस में प्यार जताने के लिए। देखो आपस में प्यार जताने के लिए टिट्टी नामक बंदर, है ना, आपस में ये टिट्टी नामक बंदर ही है। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया भाई, अभी हम क्वेश्चन कर रहे थे, तो सब कुछ मैं अच्छे से समझाता हूँ, चाहे मेरी वीडियो बड़ी हो या फिर छोटी हो, है ना, ताकि आप अच्छे से समझो। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा, ये वाला। इनमें से कौन सा जानवर आपस में प्यार दिखाने के लिए अपनी पूंछ का प्रयोग करता है? तो टिड्डी नामक बंदर प्रयोग करता है, ठीक है। आगे देखो नौमा, छिपकली अपनी पूंछ क्यों तोड़ देती है? तो छिपकली अपनी पूंछ इसलिए तोड़ देती है जाकि जो उसके पीछे उसका जान लेने के लिए पड़ा, उसको मारने के लिए पड़ा है, तो वो पूंछ तोड़ देती है ना, तो वो भ्रमित हो जाता है, बोलता है ये हमको हम पर वापस हमला कर रही है वापस ही में, तो वो अपनी छिपकली ऐसे करके पूंछ तोड़ के अपनी जान बचा लेती है, जल्दी जल्दी वहाँ से भाग जाती है, उसकी पूंछ वापस आ जाती है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। तो क्या कह रहे हैं, ताकि पुरानी की जगह फिर नहीं, अरे किसी को ऐसा क्यों करेगी, है ना छिपकली। भी देखो, ताकि उसका शत्रु उसकी पूंछ को छिपकली समझ ले, ताकि उसकी पूंछ टूटी हुई पूंछ से उसके शत्रु पर वार कर सके, नहीं, ताकि उसका शत्रु उसकी कटी हुई पूंछ से डरकर भाग जाए। तो क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही उत्तर है, वो भाग जाए और वो अपनी जान बचा सके, है ना। डी दे, दस देखो, इनमें से कौन सा जानवर अपनी पूंछ का प्रयोग खुद को संभालने के संतुलन करता है? तो कौन सा है भाई, तेंदुआ है, सांप है, कंगारू है, छतुंदर है। तो इनमें से कौन सा जानवर अपनी पूंछ को प्रयोग खुद को संभालने के लिए संतुलन, संतुलन के लिए करता है? तो देखो अभी हमने ये गद्यांश पढ़ा, इसमें दिया गया था, एक तो इसका तो तेंदुआ भी हो सकता है, क्योंकि देखो कह रहे हैं यहाँ पे जब हमने तेंदुए के बारे में पढ़ा था तो कह रहे हैं यहाँ पर देखेंगे संतुलन बना पा रहे कि संतुलन देखिए ना, वे ऐसा करते समय अपनी पूंछ को ही कारण संतुलन बनाए रखते हैं। आपने पेड़ों पर अक्सर गिलहरियों को उतरते देखा, चढ़ते देखा होगा, वे ऐसा अपनी पूंछ के, तो यहाँ पर एक सेपरेट दिया होगा आपको, यहाँ तो चीते का दिया होगा, यहाँ तो दिया होगा आपको किसका। आगे देखते हैं, हम पढ़ते हैं, फिर से पढ़ेंगे। आपस में प्यार जताने की टिड्डी नामक बंदर अपनी पूंछ का उल्टा, हिरण अपनी पूंछ से अपने साथियों के साथ बैठते हैं, आदान प्रदान करते हैं। कंगारू उछलते समय अपनी मोटी ही दुम से स्प्रिंग काम करता है तथा बैठते समय अपनी दुम को कुर्सी का स्थान देता है। अपने पेड़ों पर अक्सर दुश्मन से सामना होते छिपकली अपनी दुम तोड़ देती है, जिससे दुश्मन भ्रमित हो जाता है और वह भागकर अपनी सुरक्षा की दुम डालती है। चूहा, ये चीता वाला कहाँ गया, चीता वाला दिख क्यों नहीं रहा मैं? चलो, मच्छरों को उड़ाने कुत्ता खुश, आपस में प्यार जताने के लिए। हमारा क्वेश्चन क्या था, हम एक बार फिर से देखते हैं। क्वेश्चन था हमारा, इनमें से कौन सा जानवर अपनी पूंछ का प्रयोग खुद को संभालने के संतुलन बनाए रखने के लिए करता है? तो देखो आपस में प्यार जताने के लिए हिरण अपनी पूंछ अपने आसपास चाहिए, तो कंगारू उछलते समय अपनी मोटी स्प्रिंग पूल को उतर तथा बैठते समय अपने पेड़ों से गिलहरियों को उतरते हुए देखा होगा। ऐसा करते समय अपनी, हम इसको फिर से कर रहे हैं बच्चों, देख रहे हैं, मैं ढूंढ रहा हूँ अभी आपको बताता हूँ। जैसे ही दुश्मन से आप वह अपनी झटकर तोड़ देती है, जिससे दुश्मन पर भागकर उसकी सुरक्षा कर लेती है और कुछ विशेष सामान।
देखो ये कह रहा है यहाँ पर हमको मिल गया हमारा आंसर, शायद मिल गया है मुझे लग रहा है। तो देखो यहाँ पे पेड़ पर चढ़ते समय तेंदुआ अपनी पूंछ से ही संतुलन बनाता है। तो संतुलन की बात की थी तो क्या आएगा इसमें भाई, हमने ढूंढ लिया। देखो फाइनली ये ना क्वेश्चन होते हैं, आपको सब कुछ गद्यांश में मिलते हैं। तो क्या है, इनमें से कौन सा जानवर अपनी पूंछ को प्रयोग खुद को संभालने के लिए करता है? तो कौन करता है, ये करता है तेंदुआ। ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, ग्यारहवां देखो, दिए गए वाक्यांशों में किसमें रेखांकित शब्द का प्रयोग एक विशेषण की तरह हुआ है। देखिए विशेषण क्या होता है ये आपको पढ़ना पड़ेगा। विशेषण जो किसी चीज़ की विशेषता बताता है, सुंदर, मीठा, मोटा, लंबा, ये सब विशेषताएं हैं, ठीक है, एक इंसान की। तो क्या कह रहे हैं, उस समय मनुष्य चौपाया था, क्या ये विशेषता है कोई, मतलब कोई चार पाँच से मनुष्य चल रहा है उसकी विशेषता हो सकती है, उस समय की हो सकती है, अभी नहीं, जिससे दुश्मन भ्रमित हो जा रहा था, नहीं बिल्कुल नहीं। इसका महत्व बहुत अधिक था, बिल्कुल नहीं। देखो खूबसूरती, खूबसूरती तो शब्द ही एक, मतलब जब आप पढ़ोगे खूबसूरती तो एक शब्द ही क्या बोलते हैं, विशेषण शब्द ही है ये, तो खूबसूरती हमारा ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। अब हम दो गद्यांश कर चुके हैं और आने वाले वीडियो में हम फिर से दो गद्यांश और करेंगे, इंग्लिश करेंगे, मैथ करेंगे, सभी करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद। और देखिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है आपको। और जो यूट्यूब पे आपने देखा होगा चार सौ निन्यानवे रुपीज़ में जो लुटेरे लोग हैं वो आपसे रुपये लूट रहे हैं, उनसे आपको बचना है, ठीक है। किसी का भी कोर्स लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर मैं अपने बारे में बात करूं तो मेरा नाम अजय कुमार है और मैं पहले ही VidyaGyan School की परीक्षा को पास कर चुका हूं। और ये मेरा पेपर आप देख रहे हो, जब मैं पेपर पे, मेरा ये खुद का पेपर है, जब मेरा जो पेपर हुआ था दो हज़ार उन्नीस में, तब का ये पेपर है। चौबीस नवंबर को ये हमारा पेपर हुआ था दो हज़ार उन्नीस में, ठीक है। तो वही क्वेश्चन पेपर मैं आपको सॉल्व करवा रहा हूँ। और ये हमने अगर देखता हूँ इसका एक, एक, एक दो क्वेश्चन और बचा है क्या, नहीं। अब हमने दो गद्यांश कर लिया, क्या कर लिए, दो गद्यांश कर लिए हैं। और आने वाले इस वीडियो में हम धीरे धीरे सब कुछ करवाएंगे आपका, बस आपको ध्यान रखना है। अभी तो टाइम है अठारह दिसंबर को, पर अठारह दिसंबर को आप देख रहे होंगे अगले महीने में बहुत कम लग रहा होगा आपको, पर आप देख रहे होंगे कि आपके जो तैयारी है Ajay VidyaGyan यूट्यूब चैनल पर डेली एक एक वीडियो अपलोड किया जा रहा है, किया जा रहा है या फिर नहीं। और ये पढ़ाई वाले भी वीडियो अपलोड किए जा रहे हैं धीरे धीरे। बस आपको कुछ नहीं करना है, अब हमारे साथ बने रहना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, हम हमारे वीडियो को लाइक करना है, और वीडियो के नीचे एक व्हाट्सअप ग्रुप का भी लिंक मिल जाएगा, उसको भी आपको डाउनलोड कर लेना है और उसको भी आपको ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।